भाजी मार्केट में अवैध निर्माण के खिलाफ परेश ठाकुर ने खोला मोर्चा। पनवेल के मनपा उपायुक्त डाके और वार्ड अधिकारी को सस्पेंड करने की मांग।
यहाँ पे जो अच्छे काम करने वाले हैं उनको यहाँ पे काम करने दिया नहीं जाता। ये गोर गरीबों से यहाँ पे तीन हज़ार पाँच हज़ार रुपया लेके इनके पास से ये हफ्ते लेते हैं। आज के दिन ही यहाँ पे एक्शन लेनी चाहिए। उसके साथ में ही प्रकाश गायकवाड़ जो वार्ड ऑफिसर है उनका तबादला होना ही चाहिए।
कलम्बोली सेक्टर पाँच का यही वो भाजी मार्केट है जहां बनाई जा रही इन पक्की दुकानों पर बवाल मच गया है। पनवेल मनपा के सभागृह नेता परेश ठाकुर ने कहा, मनपा उपायुक्त और स्थानीय वार्ड अधिकारी हफ्ता लेकर यहां अवैध निर्माण करवा रहे हैं। उन्होंने कहा कि वे नियमों का पालन करने वाले भाजी दुकानदारों के खिलाफ नहीं हैं, बल्कि मार्केट में चल रहे इस अवैध निर्माण के खिलाफ हैं, जिन्हें कुछ अधिकारी अपनी काली कमाई के लिए बनवा रहे हैं। उन्होंने कहा कि लगातार शिकायत के बाद भी ये दोनों अधिकारी कार्रवाई की बजाय सिर्फ दिखावा करते आ रहे हैं। सभागृह नेता परेश ठाकुर ने खुला आरोप लगाया कि उपायुक्त विट्ठल डाके और वार्ड अधिकारी प्रकाश गायकवाड़ फेरी वालों से तीन से पाँच हजार रुपयों का हफ्ता लेकर उन्हें संरक्षण देते हैं, लेकिन जो दुकानदार हफ्ता नहीं देते उन्हें काम करने से रोकते हैं।
आ, पहले पीएमसी के उपायुक्त थे लेंगरेकर साहब, या उसके बाद में आए हुए अभी जो डीएमसी है डिप्टी कमिश्नर विट्ठल डाकी जी, इनके पास भी हमने बार बार इसके बारे में हम हमने मांग की थी। और प्रकाश गायकवाड़ जो यहाँ के वार्ड ऑफिसर है उनके बारे में हमने कंप्लेंट की थी कि ये गोर गरीबों से यहाँ पे तीन हज़ार पाँच हज़ार रुपया लेके इनके पास से ये हफ्ते लेते हैं और इनको काम करने देते हैं। और जो ठीक से दुकानदार, जो दुकानदार है, जो व्यापारी है, जो हफ्ते देते नहीं है, उनको बार बार तकलीफ दी जाती है, परेशान किया जाता है। इस सैटरडे को जब आ, मुझे हमारे नगर सेवक बबन मुकादम जी, कमल कोठारी जी, इनका भी मुझे कंप्लेंट आया और मुझे फ़ोटोज़ आए काफ़ी कि किस तरीके से एक अनधिकृत मार्केट यहाँ पे बांधा जा रहा है। तो वो फ़ोटोज़ मैंने डाकी साहब को मैंने उस टाइम उसी वक्त मतलब 21 तारीख को फॉरवर्ड किए हुए थे और कार्रवाई की मांग की थी और उन्होंने बताया था कि मैं ज़रूर कार्रवाई करूँगा, मैं चेक करता हूँ क्या है। पर उसके बाद में एक हफ्ता उन्होंने कोई भी एक्शन ली नहीं। आज के दिन में मुझे पता चला है कि 22 में से दो से तीन गालियाँ हैं उन, उनको उन्होंने तोड़ा हुआ है, पर बाकी के।
बताना जरूरी है कि इस भाजी मार्केट में कुल 120 फेरी वाले बैठते हैं। आरोप है कि मनपा और सिडको के कुछ अधिकारी अपनी काली कमाई के लिए यहां कुछ और भाजी वालों को बिठाना चाहते हैं, जिनके लिए ही यह अवैध होटलें बनाए जा रहे हैं। सभागृह नेता ने कहा कि नावड़ा में अवैध बाजार और भाजी मार्केट में अवैध निर्माण की लगातार शिकायत के बाद भी दोनों अधिकारियों ने अब तक कोई एक्शन नहीं लिया।
परेश ठाकुर ने जोर देकर कहा कि इन दोनों भ्रष्ट अधिकारियों का तत्काल तबादला होना चाहिए। उन्होंने मनपा आयुक्त सुधाकर देशमुख से मुलाकात कर चेतावनी दी कि यदि तत्काल कार्रवाई नहीं हुई तो जनता का विश्वास कायम रखने के लिए वे सड़क पर उतरने के लिए मजबूर होंगे।
जब गणेश देशमुख साहब थे तब उन्होंने इस पर प्रकाश गायकवाड़ जो वार्ड ऑफिसर है उनको सस्पेंड किया हुआ था, पर उसके बाद में अप्रैल महीने में उसको वापस कोरोना के टाइम में लोगों की कमी है इसके लिए लिया गया और उसने वापस हफ्ते खाने का काम उसने चालू किया हुआ है। मतलब यहाँ पे उपायुक्त डाकी साहब ये मुझे बताने को, ये बताने को तैयार नहीं है, वहाँ पे कार्रवाई करने को तैयार नहीं है। पनवेल के लोगों ने एक बड़ी विश्वास के साथ में भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पे सत्ता दी हुई है और यहाँ पे उनका, उनका विश्वास है, वो अगर मैं यहाँ पे सार्थ नहीं कर सकता हूँ, अगर मैं उसको न्याय नहीं दे सकता हूँ तो ये गलत होगा। इसके लिए खुद के सत्ता के खिलाफ ही मैंने यहाँ पे आंदोलन करने का यहाँ पे फैसला लिया। कमिश्नर साहब देशमुख साहब को हम वापस हम बोलेंगे और बताएंगे आज के दिन ही यहाँ पे एक्शन लेनी चाहिए। उसके साथ में ही प्रकाश गायकवाड़ जो वार्ड ऑफिसर है उनका तबादला होना ही चाहिए और जब तक ये होता नहीं है तो अब तब तक हम फिर मतलब पीछे नहीं हटने वाले और ज़रूरत गिरा तो इसके आगे के स्टेप्स भी हम ज़रूर लेंगे।
इस मामले में भाजी मार्केट के दुकानदारों का कहना था कि वे बिना सुविधा वाले मार्केट में खुद का पैसा जमा कर ओटला निर्माण करवा रहे हैं ताकि मार्केट साफ सुथरा और सुरक्षित रहे। दुकानदारों ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए जिससे कि मनपा अधिकारियों की गलती का खामियाजा उन्हें भुगतना पड़े।
ये लोग तो हमको ध्यान नहीं दे रहे, तो अभी अपने पाँव पे अपन जीना चाहिए। इसके लिए हम लोग ने पैसा निकाल के थोड़ा थोड़ा गाला बनाए थे। फिर अभी गाला बना के अभी एक हफ्ते से चालू हुआ तो ऐसे नगर पालिका वाले आते, सिडको वाले आते, नगर सेवक आते, सब लोग हम लोग मतलब चाव चाव में हम लोग कर रहे। ये ऐसा नहीं चाहिए। उससे अच्छा हम लोग रास्ते पे बैठते हैं, रास्ते पे हम लोग के लिए तुम लोग डेली बीस रुपए का पावती फाड़ो और हमको जीने दो।
अब यहाँ आए, यहाँ भी जो है रहवासी दाखिला बना हुआ है, कोई सुविधा नहीं है। ये बनाना चालू किए तो तोड़ना चालू हो गया, इसलिए हमको तकलीफ अगर बन जाए तो अच्छा है।
महानगर पालिका आ रही है, सिडको आ रही है, नगर सेवक आ रहे हैं। हम लोग अपना पैसा इकट्ठा करके अपना कट्टा बांध रहे हैं, तो कट्टा बांध रहे हैं सुरक्षा के लिए, तो लोग तकलीफ दे रहे हैं, नहीं बांधने दे रहे हैं।
अभी ये खर्चा किया वो तोड़ दिया तो नुकसान हो रहा है ना, वो नुकसान ही होएगा ना। हम लोग पैसा निकाल निकाल के एक एक दो दो रुपये ऐसा दस दस रुपये निकाल के बनाया है वो, वो खर्चा होते ही नुकसान ही होएगा ना। वो बोलता परमिशन नहीं निकाला, बोलता बनाने का नहीं बोलता, ऐसा बोलता है।
Bureau report, TV one India.
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।